आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जन्माष्टमी स्पेशल नारियल के लड्डू, जिन्हें हम बिना घी और मावा के बनाएँगे। फिर भी ये लड्डू बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनेंगे, जिन्हें एक बार खाने पर बार बार खाने का मन करेगा। और सबसे ख़ास बात, बिना ताज़ा नारियल का इस्तेमाल किए ये लड्डू एकदम ताज़ा नारियल के लड्डू जैसे ही बनेंगे। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ निर्मला, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए ये सुपर सॉफ्ट नारियल के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा सूखा नारियल का बुरादा, यानी डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। अब ताज़ा नारियल और सूखा नारियल पाउडर दोनों के टेस्ट में काफ़ी फ़र्क होता है और जो ताज़ा नारियल के लड्डू होते हैं वो खाने में ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। लेकिन ताज़ा नारियल से यदि हम लड्डू बनाने जाएँ तो उसमें बहुत मेहनत होती है, क्योंकि नारियल को लाना पड़ता है, तोड़ना पड़ता है, फिर उसकी जो अंदर की गिरी होती है उसे हमें निकालना पड़ता है, छील कर फिर उसे हमें कद्दूकस करना पड़ता है या फिर मिक्सी में बारीक पीसना होता है। तो ऐसे में यदि आप सूखे नारियल पाउडर से ये लड्डू बनाना चाहते हैं, लेकिन टेस्ट एकदम ताज़ा नारियल के लड्डू जैसा ही चाहते हैं तो इसके लिए क्या करें कि ये जो नारियल का पाउडर है उसमें डाल दें गर्म पानी। तो जब हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे तो ये नारियल का बुरादा काफ़ी अच्छे से फूल जाएगा और एकदम ताज़ा नारियल के जैसे ही ये दिखाई देगा और टेस्ट भी वैसा ही आने लगेगा। तो यहाँ पर मैंने तीन कप सूखा नारियल का बुरादा लिया है और अब इसमें गर्म पानी डालते हुए लगभग 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल कर सेट हो जाए। तो जब तक ये रेस्ट ले रहा है, यानी नारियल अच्छे से फूल रहा है, हम क्या करेंगे, बाकी तैयारी कर लेंगे। तो नारियल में हम मावा वगैरह कुछ भी इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, लेकिन हम दूध का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे ताकि नारियल के लड्डू में बहुत ही अच्छा टेस्ट आए। तो इसके लिए मैंने हाफ़ लीटर दूध लिया है और यदि आप चाहें तो दूध की मात्रा बढ़ाकर भी ले सकते हैं या इसमें मावा या खोए का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, तो वो आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर जो मैंने दूध लिया है उसे मैं अच्छे से बॉईल कर लूँगी और बॉईल करते करते जब ये आधा हो जाएगा तब इसमें हम चीनी भी ऐड कर लेंगे और चीनी डालने के बाद ये दूध और भी जल्दी से गाढ़ा होने लगेगा। तो यहाँ पर अलग से हमें कोई भी चाशनी वगैरह भी नहीं बनानी पड़ेगी, बहुत ही आराम से ये लड्डू बनकर तैयार हो जाएँगे। तो एक साइड ये दूध पक रहा है और दूसरी साइड जो हमने नारियल रखा था वो भी अच्छे से फूल गया है। तो अब इसका पानी निकाल लेंगे। पानी निकालने के लिए एक बोल के ऊपर रख देंगे छलनी और छलनी के ऊपर इस तरह का एक पतला कपड़ा लगा लेंगे। फिर ये भीगा हुआ नारियल हम इस कपड़े पर ट्रांसफ़र कर लेंगे और देखिए इसकी मात्रा भी कितनी ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि ये काफ़ी अच्छे से फूल भी गया है। तो थोड़े से नारियल पाउडर से आप ढेर सारे लड्डू बना करके तैयार कर सकते हैं। तो बढ़िया से हम इसे निचोड़ लेंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए।
तो यहाँ पर देखिए पानी मैंने निकाल दिया है निचोड़ कर और अब आपको मैं इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। तो ये एकदम जैसे हम ताज़ा नारियल को मशीन की सहायता से कद्दूकस कर लेते हैं या फिर ग्रेट कर लेते हैं, उसी तरह का टेक्सचर इसका हो गया है। सारी स्मेल भी इसकी निकल गई है और काफ़ी अच्छा ये फूल गया है। तो इस तरह से हमें एकदम कम समय में फ्रेश कोकोनट मिल जाता है और हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। साइड में जो दूध हमने उबलने के लिए चढ़ाया था, वो भी अपनी मात्रा से आधा हो गया है पककर। चीनी भी इसमें अच्छे से पक चुकी है। तो अब ये तैयार किया गया नारियल का बुरादा इसके अंदर डाल करके बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और देखिए, जैसे ही हमने इसके अंदर ऐड किया है ये नारियल का बुरादा, तेज़ी से इसने सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है। तो इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट लड्डू का आएगा और टेक्सचर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। आप चाहें तो इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यदि ज़्यादा मात्रा में किसी भी लड्डू में मावा या मिल्क पाउडर डाल दिया जाए तो उसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। लेकिन ताज़ा नारियल के लड्डू में यदि आप मावा वगैरह भी नहीं डालेंगे तो उसका टेस्ट ही इतना अच्छा होता है कि वो खाने में बढ़िया लगता है। यहाँ पर फ्लेवर के लिए मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है। आप चाहें तो डाल सकते हैं, वरना नारियल का खुद का तो एक फ्लेवर होता ही है। और बढ़िया से सारी चीज़ों को मैंने हाई फ्लेम रखते हुए पाँच छः मिनट के लिए और पका लिया है, ताकि जितना भी इसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर हो वो निकल जाए, ताकि जो लड्डू बने वो सॉफ्ट तो बने लेकिन गीले ना हों, बढ़िया से हम उन्हें शेप भी दे पाएँ। तो देखिए इस तरह का मिश्रण जब हो जाए, यानी एकदम सूखा आपको ये ना लगने लगे, तब तक इसे ज़रूर से पका लें। तो इसे अब हम ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखने में तो ये ऐसे लग रहा होगा कि इससे लड्डू थोड़ी ना बन पाएँगे, लेकिन इसके बहुत ही आसानी से हम लड्डू तैयार कर सकते हैं। तो बस जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा, इस तरह से थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेते हुए हम हथेलियों में प्रेस करेंगे तो देखिए कितना इजीली ये बाइंड हो गया है और बहुत ही आराम से हमने इसका लड्डू बना लिया है। अब इसे और भी बढ़िया सुंदर लुक देने के लिए मैं इसे थोड़े से सूखे नारियल के पाउडर में कोट कर रही हूँ। और ये हमारे कुछ ही मिनटों में बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर के तैयार हो गए हैं, जो एकदम कम सामान और कम खर्चे में बनकर तैयार हो जाते हैं। और चलिए अब मैं आपको एक लड्डू तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया लड्डू बन करके तैयार हुआ है। ये अच्छे से बंधा हुआ भी है, बिल्कुल बिखर नहीं रहा है और सॉफ्ट भी है। और जैसे जैसे ये लड्डू थोड़े और सेट होंगे, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें, ताकि जो भी नया वीडियो मैं पोस्ट करूं उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। फिर से मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।